Hello everyone, 61st question है, Rig Vedic Religion was, जो Rig Vedic Religion था, वो किस तरीकी का था? वो Polythistic था, Monothistic था, Monistic था, या फिर Liberation था? तो हमारा सही उत्तर है Polythistic, Polythistic पॉली मतलब होता है मेनी, बहुत सारे Thistic मतलब होता है Beliefs तो बहुत सारे देवी देवताओं या बहुत सारे Gods पे बिलीव करना Polythistic होता है, ठीक है? तो Rig Vedic Polythistic Nature का था, बहुत सारे देवी देवताओं की पूजा की जाती थी तो Rig Vedic जो Aryans हैं, वो क्या है? नीचर पे बहुत जादा उनका फोकस होता था, नीचर की वर्शिप करते थे और नीचर को Animated Soul की तरह उसको देखते थे मतलब देखते थे कि नीचर में भी क्या है? जान है, प्राण है, ठीक है? वैदिक गॉड्स को तीन गृप्स में डिवाइट किया गया है, बहुत अच्छी से धेहन देने की बात है, इंपोर्टन है, तीन गृप्स हैं वैदिक गॉड्स के फरस्ट जो हमारा है, गॉडफ स्काई, ठीक है, श्काई के गॉडट कौन है? वरून, मित्र, सूर्य और विष्णू ठीक है, गॉडफ स्पेस कौन है? इंड्र और रूद्र, गॉडफ अर्थ कौन है? अग्नी, ब्रिहशपति और सॉम next question है the largest number of Rig Vedic Himes are devoted to तो देखे जो सबसे ज़्यादा Himes devote किये गये हैं वो Indra को किये गये हैं चीक है Indra को कितने 250 Himes जो है Indra को devote किये गये हैं और कहां किये गये हैं ये Rig Ved में चीक है तो Indra has been described as the most powerful deity सबसे powerful सबसे शक्तिसाली deity Indra होते हैं और क्या होता है इनको पुरंदरा भी कहते हैं पुरंदरा मतलब क्या होता है Lord of Cities जो cities होते हैं जो शहर हैं उनके जो है Lord उनके जो उनकी रक्षा जो करते हैं वो Indra है ठीक है Indra के बाद और ये कहां पे mention है Rig Ved में mention है इनके बाद जो सबसे important deity है वो है अगनी तो अगनी के लिए 200 times devoted है ठीक है next question देखते है who among the following was the most popular god of the early Vedic Aryans ठीक है तो Indra है सबसे popular god ठीक है नेक्स्ट आपका है 800-600 BC का जो time है वो कौन सा time है options देखते हैं Brahmin era, Sutra era, Ramayan era और Mahabharat era तो वो Brahmin era है ठीक है 800-600 BC का time Brahmin era है Sutra era को कौन सा time है 7 BC to 3 BC को Sutra period कहते हैं ठीक है next question है the largest number of mantras in Rig Veda belongs to आपको बता है यह किसको जो है largest number of Mantra है Rig Veda में तो यह है Indra को but option Indra का है नहीं option है अग्नी तो मैंने बताया था Indra के बाद जिस्ट जो important जो daddy होते हैं वो होते हैं अग्नी और इनको 200 times devoted है अगर अग्नी के जगे अग्नी होता option में यह अग्नी भी होता इंद्र होता चारो option में तो answer आपका इंद्र ही होता ठीक है next देखते हैं who among the following is related with the war god युद्र के देवता कौन है रिगवेट में ठीक है तो हमने जस्ट बताया कि इंद्र जो है वो युद्र के देवता हैं इंद्र को sky god भी कहते हैं along with the rudra ठीक है rudra और इंद्र दोनो sky god है फिर इनको युद्र के देवता भी कहते हैं god of war भी कहते है storm के देवता भी कहते हैं जो जंजावत होती है उसके देवता कहते हैं यह जो thunderbolt है जो बिजली कड़कती है और जितने भी यह आपके बारिश जो हो रही है तो यह जो weather phenomenon है उसको कौन control कर रहा है इंद्र कर रहे हैं ठीक है इस साथ में इनको पुरंदर भी कहते हैं पुरंद फॉलोइग गौड्स वर कंसीड़ द वार गौड़ इन द वैडिक पैंथन अभी आपने जह से देखा वार गौड कौन है इंड्र है ठीक है नेक्स वेशन देखते हैं वंग ऑ्मग फॉलोइग व्स पॉपुलर गौड ऑ इंद्र हैं यह सारी चीजह हमने देख ली है ठीक गायतरी मंत्र was first written in Sanskrit in the Rig Veda by the Brahmarchi Vishwamitra तो कौन है राइटर संस्कृत में लिखा गया गायतरी मंत्र और Brahmarchi Vishwamitra ने गायतरी मंत्र को लिखा अब क्या है गायतरी मंत्र का मतलब क्या होता है देखिए गायतरी मंत्र मतलब होता है कि जो supreme god है जो परमपुरुष भगवान है वो हमारे mind को हमारे बुद्धी को उस रास्ते ले जाए जो रास्ता सही हो मतलब सही रास्ते पे हमारे बुद्धी को अग्रसित करें उसको आगे लेके जाए ठीक है next question है the mantra famous with the name of the गायतरी मंत्र found in which of the following scriptures जो गायतरी मंत्र है वो किस scripture में है अभी हमने जस देखा वो कहा है रिगवेद में है who composed गायतरी मंत्र तो कौन है ब्रह्मरेशी विश्वामित्र ठीक है next question देखते हैं देखें सर्ग, प्रतिसर्ग, वन्स, मनवंतर और वन्शानुचरित are the indicators of यह किसके इंडिकेटर हैं वेदाज, पुरानाज, उपनिशत और सूत्र तो यह पुरान के इंडिकेटर हैं तो पुरान के पाँच characteristics होते हैं जो है सर्ग, प्रतिसर्ग, वंस, मनवंतर और वंशानुचरित तो जो आगे के दो हैं सर्ग और प्रतिसर्ग ये क्या है? Natural creation है ठीके ना? Nature ही प्रकृति ही create की हुई है लेकिन जो और बागी के हैं वो हम देखते हैं वंस means क्या होता है? History of sages and gods जो god है, भगवान है और जो sages मतलब जो साधू संथ है उनका जो history है वो वंस में है ठीके मनवंतर क्या है? मनवंतर is the period of the different manus जो different different manu है, जो manu हुए उनका जो time है उसको मनवंतर कहा जाता है और वंशानुचरित मतलब होता है जीनोलोजी of kings तो जो kings की family tree है, उनके ancestor है उसको पूरी उनके जीनोलोजी को हम क्या कहते है वंसानुचरित next देखते है number of purans, कितने पुरान है? option है 16, 18, 19, 21 आपको पता है कि पुरान कितने होते हैं? 18, 18 पुरान होता है ठीक है तो जो है ठारो पुरान का यहाँ पर नाम दिया गया है और यह जो important है वो देखने है out of 18 पुरानाज स्रीमत भागवतम is considered as the crown jewel of the Vedic literature तो स्रीमत भागवतम जो है वो क्या है? crown jewel है सबसे चमकता हुआ जो है, सबसे चमकता हुआ आप भूशल कह सकते हैं जितने हमारे पुरान से हैं ठीक है? Vedic literature next देखते हैं in which language the स्रीमत भागवत गीता originally written? किस language में लिखा गया है? तो यह Sanskrit language में लिखा गया है option हमारे थे Sanskrit, Urdu, Pali और Hindi तो यह लिखा गया है Sanskrit में next question देखते हैं option एक बार देख लेते हैं इसमें यह जो explanation है आपका स्रीमत भागवत गीता was originally written in Sanskrit language often referred short as Gita ठीक है? short में हम Gita बोलते हैं तो Gita ठीक है? there are 700 verses in the Hindu scriptures and this is the part of the epic Mahabharata और यह Gita किसका part है? Mahabharata जो हमारा Mahabharata है उसका पार्ट है गीता ठीक है? तो originally starting में Mahabharata को किस नाम से जाना जाता था? तो answer हमारा Jai Sanhita ठीक है? Jai Samhita Mahabharata originally has only 8,800 slokas ठीक है? 8,800 slokas starting में थे and its original name was Jai Jaya या फिर Jaya Samhita Jaya या Jaya Samhita गहा जाता था Mahabharata today has 1,000,000 slokas अभी 1,000,000 slokas है और यह कौन लिखा है इन्होंने? इन्होंने जो वेद व्यास है जो हमारे सेज है जो हमारे संथ है वेद व्यास उन्होंने जो है इनको Mahabharata को लिखा है ठीक है? Next question है यह Mahabharata was Mahabharata by what name were the Kuninda kings known? ठीक है? महाभारत में जो Kuninda kings है उनको किस नाम से जाना जाता है? ठीक है? अ किस नाम से फदेकर जो 돌 ठीक है? कुनinda kings in Mahabharat were known by the name of the डीक है? इन इन सभापर्व ठीक है? कहां पर सभापर्यम है? ठीक है? पर्व अफ महाभारत ठीक है? in this they have been address at the chief among dwits ठीक है? chief among dwits तो उनको द्विज में भी सबसे स्टेस्ट द्विज कहा गया है ठीक है नेक्स देखते हैं according to Hindu mythology which serpent offer himself as a rope for churning the ocean ठीक है ocean को जब समुद्र का मंथन किया गया था तो कौन सा snake है कौन सा जो है आपका snake है साम है जो अपने आपको प्रस्तूत करते हैं कि हमारे द्वारा जो है ocean का समुद्र का मंथन किया जाए ठीक है तो आपका option है कालिया पुसकर और वासुकी और शेशनाग ठीक है तो उत्तर है वासुकी ठीक है एक्स्मिनिशन देखते हैं churning of the ocean of milk was an elaborate process mount देखिए कौन सा mount है तो mount मंदर परवत है मंदर परवत को रखा गया और उससे पूरे ocean की चर्णी की गयी थी और rope कौन था रोप की जगे वासुकी जो snake है serpent है वासुकी साप का यूज किया गया था ठीक है ना वासुकी जो है the untouchability was put clearly किस phase में untouchability का concept clearly जो है सामने रखा गया आया ठीक है तो वो है Rig Vedic phase, Letter Vedic phase, Letter Gupta phase और धर्म शास्त्रा phase सही उत्तर हमारा है धर्म शास्त्रा phase explanation देखते हैं the concept of untouchability assumed a definite shape in clearly Christian era in early Christian era Christian era के पहले यह concept of untouchability आया which was the period known as the dharm sastra in the ancient Indian history तो हमारे प्राचीन भारते थियास में इसको धर्म शास्त्रा period कहा जाता है जब untouchability आई during this period, Brahmanical religion was on the top तो जो Brahmanical religion था, जो Brahman धर्म था, वो top पे था various scriptures were being written and the social customs of different types were followed strictly and untouchability was one of them तो बहुत सारे scriptures लिखे गया बहुत सारे तरीकों के customs को follow किया गया और उसमें untouchability एक था ठीक है next हमारा है from which upnishad the word satyamyojate has been taken satyamyojate कहां से लिया गया है options देखते है mundu ko upnishad mundu ko नहीं है, mandu ko upnishad है ठीक है, option क्या है mandu ko upnishad b है कठो upnishad c है चंदो upnishad और d है none of ever ठीक है, तो option explanation देखते है देखिए ये none of above होगा क्यों होगा, सत्य में हो जायते in Sanskrit word written from the mundu ko upnishad mundu ko upnishad नहीं, mundu ko upnishad से लिया गया था ठीक है, अब क्या है, meaning क्या है truth alone triumphs मतलब आपका truth होता है जो सत्य होता है, उसकी क्या होता है, उसका विजय होता है भले ही वो अकेला हो सत्य अकेला है, तो भी वो वही विजित होगा ठीक है ना It was adopted as the national motto of India ठीक है, आपको पता है national motto, जो है, हमारा क्या है, सत्य में हो जायते है It is inscribed in the script at the base of the national emblem जो national emblem है हमारा उसी के base पे सत्य में हो जायते described, जो है, inscribed है ठीक है, on January 26, 1950 it was adopted by the government of India next question जो हमारा है वो है, from which उपनिशद the word सत्य में हो जायते है has been taken, कहां से लिया गया है तो same question है आपका कहां से लिया है, मंडू को उपनिशद से नहीं, मुंडू को उपनिशद से M-U-N, M-A-N से नहीं ठीक है, ध्यान रखिएगा next question है, from where the word सत्य में हो जायते, taken same question, मुंडू को उपनिशद next question है, सत्य में हो जायते which is engraved on the Indian national, Indian emblem has been taken from कहां से लिया गया, मुंडू को उपनिशद से, ठीक है, तो यह हमारे 80 questions complete हो रहे है next video में हम आगे के questions को complete करेंगे, और next video में जो हमारा व्यादी केज़ है, वो complete हो जाएगा, उसके बाद फिर हम जो है, जैनिजम और बुद्धिन्जम यह सारी चीज़े हम cover करेंगे thank you so much for watching